जगद्गुरु रामानंदाचार्य स्वामी रामभद्राचार्य एक भारतीय हिंदू आध्यात्मिक नेता, शिक्षक, संस्कृत विद्वान, बहुभाषाविद, कवि, लेखक, पाठ्य टिप्पणीकार, दार्शनिक, संगीतकार, गायक, नाटककार हैं। वह चार मौजूदा जगद्गुरु रामानंदाचार्य में से एक हैं और उन्होंने 1988 से यह उपाधि धारण की है। जगद्गुरु रामभद्राचार्य का जन्म भारत के Uttar Pradesh के जौनपुर जिले के शांतिखुर्द गांव में वशिष्ठ गोत्र के एक सरयूपारीण ब्राह्मण परिवार में पंडित श्री राजदेव मिश्र और श्रीमती शचीदेवी मिश्र के यहां हुआ था। उनका जन्म मकर संक्रांति के दिन 14 जनवरी 1950 को हुआ था। श्री गिरिधर जी की दो महीने की उम्र में ही आंखों की रोशनी चली गई। 24 मार्च 1950 को उनकी आंखें ट्रेकोमा से संक्रमित हो गईं। जून 1953 में गांव में एक बाजीगर के बंदर नृत्य शो में गिरिधर सहित बच्चे अचानक भाग गए, जब बंदर ने उन्हें छूना शुरू कर दिया। गिरिधर एक छोटे से सूखे कुएं में गिर गए और कुछ समय तक फंसे रहे, जब तक कि एक किशोर लड़की ने उन्हें बचा नहीं लिया। उनके दादाजी ने उन्हें बताया कि उनकी जान बच गई क्योंकि उन्होंने उसी सुबह भगवान राम के प्रकट होने के प्रकरण से रामचरितमानस में एक श्लोक की निम्नलिखित पंक्ति सीख ली थी। ये चरित जे गावहीं हरिपद पावहीं ते न परहीं भवकुपा। यह चरित जे गावहीं हरिपद पावहीं ते न परहीं भवकुपा। पांच साल की उम्र में गिरिधर ने अपने पड़ोसी पंडित मुरलीधर मिश्रा की मदद से 15 दिनों में पूरी भगवत गीता को याद कर लिया, जिसमें अध्याय और श्लोक संख्या के साथ लगभग 700 श्लोक शामिल थे। 1955 में जन्माष्टमी के दिन उन्होंने संपूर्ण भगवत गीता का पाठ किया। जब गिरिधर सात वर्ष के थे, तब उन्होंने अपने दादा की सहायता से 60 दिनों में तुलसीदास के पूरे रामचरितमानस को याद किया, जिसमें अध्याय और छंद संख्या के साथ लगभग 10,900 छंद शामिल थे। पर 1957 में रामनवमी के दिन उन्होंने उपवास करते हुए संपूर्ण महाकाव्य का पाठ किया। वह अपनी आत्मकथा की शुरुआत में कहते हैं, मैं वही व्यक्ति हूं जिसका किसी बारात में साथ जाना अशुभ माना जाता था। मैं वही व्यक्ति हूं जो वर्तमान में सबसे बड़ी विवाह पार्टियों या कल्याण समारोहों का उद्घाटन करता है। यह सब क्या है? यह सब ईश्वर की कृपा है जो तिनके को वज्र और वज्र को तिनके में बदल देती है। 1971 में गिरिधर ने व्याकरण में उच्च अध्ययन के लिए वाराणसी के संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय में दाखिला लिया।
उन्होंने 1974 में Shastri bachelor on of arts degree के लिए अंतिम परीक्षा में टॉप किया। 1976 में गिरिधर ने स्वामी करपात्री को रामचरितमानस पर एक कथा सुनाई, जिन्होंने उन्हें शादी न करने, आजीवन ब्रह्मचारी रहने और वैष्णव संप्रदाय में दीक्षा लेने की सलाह दी। उन्हें रामभद्र दास के नाम से जाना जाने लगा। वीडियो का अगला हिस्सा जल्द ही आने वाला है।